पिछली बार हमने ये सर्किट बनाया था जिसमें कि ये एलईडी लगाई है और ये वन किलो ओम का resistor है और ये नौ वोल्ट की बैटरी है। ओके, तो ये सर्किट बढ़िया है, जल रहा है, लेकिन इस सर्किट को समय के बारे में कुछ नहीं पता, राइट। ये हर समय ऐसे ही जल रहा है, ये अभी भी वैसे ही जल रहा है, एक घंटे बाद भी ऐसे ही जलेगा, एक घंटे पहले भी ऐसे ही जल रहा था। हम एक सर्किट बनाना चाहते हैं जो ऐसा बोरिंग ना हो, जो समय के साथ कुछ करे, जिसको समय का आभास हो, और उसके लिए मुझे इस सर्किट के अंदर एक नया कंपोनेंट इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। ओके, और उस कंपोनेंट का नाम है capacitor. Capacitors कई वैरायटीज़ में आते हैं। ये capacitor देखिए, इसकी एक टांग लंबी है और एक टांग छोटी है। ओके, आप देख सकते हैं यहाँ पे थाउजेंड माइक्रोफेरेड्स लिखा हुआ है। ओके, सो ये capacitor थाउजेंड microfarads का है और आपको लंबी टांग को हमेशा हायर पोटेंशियल पर और छोटी टांग को लोअर पोटेंशियल पर लगाना है। ओके, ये अलग अलग वैल्यूज़ का मिलते हैं आपको। तो ये देखिए यहाँ पे तीन कैपेसिटर्स इस टाइप के हैं जो आप देख सकते हो छोटे हैं और ये वाला सबसे बड़ा है। ये थाउजेंड microfarad का है, बीच वाला मेरे ख्याल से हंड्रेड, not read it, anyway इनमें से एक हंड्रेड microfarad का है और एक वन microfarad का है। एक और टाइप का capacitor आता है, इसे बोलते हैं सिरामिक कैप capacitor. ये बहुत छोटे होते हैं, इनकी वैल्यू काफ़ी कम होती है। ओके, और इनकी दोनों दोनों टांगे इनकी दोनों टांगे बराबर साइज़ की होती हैं। इसका मतलब इनमें कोई polarity का इशू नहीं, यानी कि किसी पे भी आप ज़्यादा पोटेंशियल और दूसरे पे कम पोटेंशियल दे सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ओके, तो मैं अब इसको इंट्रोड्यूस करूँगा और ऐसा करने से हमारे सर्किट को समय की समझ आएगी। ओके, तो फ़िलहाल ये जल रहा है, होपफुली आपको दिख रहा है। नाउ मैं क्या करता हूँ, पहले तो पावर हटा लेते हैं। ओके, ये जो पॉजिटिव सिरा है इसका, ये इधर लगाएंगे। ये कैप ये एलईडी का नेगेटिव पार्ट है। ओके, तो ये पॉजिटिव, और इनफैक्ट मैं ऐसे कर लेता हूँ, थोड़ा दिखने में अच्छा लगेगा और कोई ख़ास कारण नहीं है। तो resistor, फिर आप लगाओ capacitor. Okay, let's see, आई होप गया, नहीं गया तो पता चलेगा। फिर ये लगाइए एलईडी का बड़ा सिरा capacitor के छोटे वाले टांग पर। ये वन किलो ओम का रेजिस्टेंस है और मैं लगाता हूँ पावर सप्लाई। यहाँ पे देखिए ये छोटी सी तार लगा के कनेक्टेड है, तो ये सारे पॉइंट्स इस रेल पर पॉजिटिव पर हैं। यहाँ पे लगा लेता हूँ नेगेटिव और ये नेगेटिव लगाते हैं इससे। आई होप आपको दिख रहा है, देखते हैं क्या होता है। ओके, ये जला और ये तुरंत बंद हो गया। लगभग मेरे ख्याल से दो सेकंड के अंदर ये पूरा बंद हो गया। अब इसमें और कुछ नहीं हो सकता, सब कुछ कनेक्टेड है और अब ये बंद हो गया, अब ये फिर से नहीं जलेगा। तो एटलीस्ट जहाँ तक सर्किट में समय लाने की बात थी, इसकी सर्किट को समय की समझ हो, वो हमने कर लिया कि जैसे ही आप स्विच ऑन करोगे, ओके, जैसे मैंने पावर से कनेक्ट किया, वो सर्किट कुछ देर के लिए, वो एलईडी कुछ देर के लिए जली और एक निर्धारित समय के बाद वो बंद हो गई। और वो समय जो है कितनी देर बाद बंद होना है वो डिसाइड होता है कैपेसिटेंस की वैल्यू और जो resistor लगाया आपने उसकी वैल्यू से। ओके, उन वैल्यूज़ को आप चेंज करेंगे तो कितनी देर में बुझना है वो बदल जाएगा। तो ये तो हुआ एलईडी जल के बुझ गए सर्किट में। और ऐसा क्यों हुआ मैं आपको समझाता हूँ। देखिए दिख रहा है क्या? हम्म। मैं एक बार आपको सर्किट को पास से दिखा दूँ क्योंकि कई बार ठीक से कैप्चर नहीं होता। ये है सर्किट, ओके, देखिए, ओके। सो हुआ क्या कि जब आपकी या जब आपने पावर दिया तो इस सर्किट के थ्रू करंट फ्लो होना शुरू हुआ। करंट क्यों फ्लो हुआ? क्योंकि जो capacitor है उस पर कोई चार्ज नहीं था शुरू में, ओके। तो बैटरी ने, इस सेल ने उन capacitor के प्लेट्स के ऊपर, फिलहाल capacitor आप जानते हैं, आपने पढ़ा हुआ, दो दो मेटल प्लेट्स हैं, अगर उसको बैटरी से कनेक्ट करोगे तो उसके ऊपर चार्ज आना शुरू हो जाएगा। तो क्योंकि चार्ज उसके ऊपर जा रहा है प्लेट्स के ऊपर, क्योंकि ये इलेक्ट्रोलाइटिक टाइप का है, पर दो मिनट के लिए मान लेते हैं प्लेट्स वाला capacitor है, जैसे कि ये वाला है। तो चार्ज capacitor के प्लेट्स के ऊपर जाना शुरू हुआ तो करंट फ्लो हो रहा है सर्किट में, क्योंकि चार्ज मूव कर रहा है। चार्ज मूव करना इस करंट, ओके। तो सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है और एलईडी के थ्रू करंट जा रहा है, इसलिए आपकी एलईडी जल रही थी। लेकिन धीरे धीरे capacitor पूरा भर गया, अब वो और अधिक चार्ज नहीं ले सकता, ओके। और कितना ले सकता है वो डिटरमाइन होता है उस capacitor की कैपेसिटेंस से। सो this was thousand microfarads, तो वो एक अमाउंट तक का चार्ज ले सकता है, ओके। जैसे ही पूरा चार्ज भर गया, अब उसके अंदर से करंट नहीं जा सकती, राइट, क्योंकि अब कुछ बदल नहीं सकता उस capacitor में और चार्ज आप डाल नहीं सकते। अगर आप और चार्ज नहीं डाल सकते तो उस सर्किट के थ्रू करंट नहीं फ्लो होगा और इसलिए आपका एलईडी बुझ गया, ओके। अब आपके सामने जो ये सर्किट है, इसमें capacitor पर चार्ज भरा हुआ है, राइट, capacitor फुली चार्ज है। तो ये बैटरी निकाल देते हैं और हम कोशिश करते हैं कि ये capacitor को डिस्चार्ज करें। तो मैं क्या करता हूँ, इस सिरे को, ओके, इस सर्किट को कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है। ये एंड इससे कनेक्ट कर देता हूँ और ये एंड एनीवे कनेक्टेड है, तो करंट फ्लो होना चाहिए, राइट। सो let's see, किसमें, इसमें है, और अनफॉर्चुनेटली करंट फ्लो नहीं हुआ। अब क्यों नहीं हुआ? इसलिए नहीं हुआ क्योंकि हम एक बात भूल गए। हम भूल गए कि ये एलईडी असल में डायोड है, ये एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो होने देती है, ओके। और जैसे अभी लगा हुआ है ऐसे करंट फ्लो होने का, इसमें करंट फ्लो होगी तो क्या होना चाहिए कि करंट पॉजिटिव से फ्लो होगी, राइट। इस पर पॉजिटिव चार्ज है क्योंकि ये बड़ी टांग थी capacitor की, ये छोटी टांग है capacitor की, तो आपका करंट ऐसे फ्लो होगा, राइट, ऐसे। लेकिन एलईडी का ये वाला छोटा टांग है और ये वाला बड़ा टांग है, ये ऐसे जाने ही नहीं देगा। तो इसका मतलब क्या है कि मैं अगर इस एलईडी की पोलैरिटी चेंज कर दूं, उल्टा कर दूं इसको, तो इसको दो मिनट के लिए निकाल लेते हैं, इसको रिवर्स कर देते हैं। आप इसको रिवर्स कर दो चाहे capacitor को रिवर्स कर दो, दोनों में से एक रिवर्स कर दीजिए। अब देखते हैं क्या होता है। अब जाना चाहिए, जो भी capacitor के ऊपर चार्ज है वो पूरा पूरा इसके थ्रू जाएगा और वो डिस्चार्ज हो जाएगा। Let's see, and that is correct, see, और ये तुरंत ही बुझ गया। ओके, जला था थोड़ी देर के लिए और फिर ये एकदम बुझ गया है, बहुत आ, मेरे ख्याल से एकदम ही, हाँ बुझ गया। ठीक है, जितने टाइम के लिए जला था उतने टाइम में ही ये बुझ गया। तो आपने देखा कि ऐसा capacitor यूज़ करने से हम लोग इसके अंदर टाइम का, इस सर्किट में टाइम का सेंस ला सकते हैं।
ओके, आप capacitor और रेजिस्टेंस की वैल्यूज़ चेंज कर करके देखिए कि आप टाइम को कितना बदल सकते हैं। मैं नेक्स्ट वीडियो में एक डिफरेंट अमाउंट का capacitor लगा के आपको दिखाऊंगा कि टाइम कैसे डिफरेंट सर्किट्स के लिए डिफरेंट होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।